बॉलिवुड के सूपर स्टार शारू हान को जब भी आपने देखा होगा फिल्म इंडुस्ट्री में वो अपनी करियर बेहर शानदार ब्यभार और सर्थ दिग्निटी मेंटेन करते हुए महिलाओं के सम्मान में हमेशा आगे खुद को रखने वाले कैसे इस लिबरिटी कहलाते हैं जिन्हीं हमेशा सही अपनी बेहद शांदार खुबियों के लिए जाना जाता है उनकी खुबियां हमेशा उनकी खामियों पर भारी पड़ती है लेकिन ऐसी खामिय है शारू खान की जिसकी बजह से उन्हीं एक बार माफी तक मांगने पड़ी जिल्लत सहने पड़ी शारू खान की नशे की वो आदत जिसे वो सुधाने में लंबा वक्त निकालते रहे पनी इस आदत को विस्तार से बताते वे शारू खान ने एक बार एक खुलासा किया आपको जरूर सुनकर हैरानी होगी शारू खान 54 साल के अभिनेता शारू खान के बारे में ये बहुत ही कम लोगों को मालूम है कि शाहरूख खान साल 2006 में डाउन फिल्म का प्रमोशन कर रहे थे और उस वक्त चैट शो में उन्होंने हिस्सा लिया शाहरूख से एक फैन ने ऐसा सवाल किया उन्हें माफी मांगने पड़ी जी हाँ दरसल शारूखान का सवाल था कि आप एक anti-cancer product launch करते हैं तो ये अपने आप में अजीब नहीं है क्योंकि आप खुद भी एक नशे के एक आदी बन शुके हैं तो सवाल पर शारूखान ने काफी मंदारे से जवाब देते हैं ये अजीब तो है लेकिन अब मैं polio injection भी नहीं देता हूं लेकिन लोगों को लेने की सलाह तो देता ही हूं मैंने हर बार कहा है मैं नहीं छोड़ सकता कुछ ऐसी आदत जो बहुत बुरी है चानते हैं लेकिन उसे उनकी लथ है लेकिन वो बहुत जल छोड़ देंगे इसकी कोशिश उनकी daily होती है अच्छे protocol launch करने का मौका जब मिलता है तो वो आगे क्यों ना आए उनकी नजर में अच्छी चीज़ें लोगों तक पहुशनी ज़रूर शाही शारुक ने माफी भी मांगी अपनी गंदी आदत की वजह से उसी दोरान और उन्होंने कहा कि फोन किया गया था उन्हें और प अपनी लत सुधार नहीं पाए नेक्स्ट नाइन यूजरूम से त्रुपतिक रिपोर्ट